थोड़ा सा कभी कभी पॉपुलर होने का नुकसान भी हो जाता है, मतलब नुकसान बोलेंगे इसे क्या बोलेंगे। ट्रिश स्ट्रेटस का आप एक ट्वीट देखो जो कि उन्होंने कोट करके किया बीटी स्पोर्ट का। अब आपको बताइए रॉ के एपिसोड में उन्होंने कहा था I am not nostalgia act, I am not your childhood fantasy. और ट्रिश स्ट्रेटस को बचपन में सारे ही जो डब्ल्यू डब्ल्यू के सुपरस्टार्स उन्होंने पसंद किया था, इवन अपने यहाँ भी जो हमारे थोड़े बड़े एज के लोग हैं उन लोगों ने। तो इसी वाले पिक्चर में आप देख सकते हो साइड में रोमन रेंस भी है और ट्रिश स्ट्रेटस की पिक्चर भी लगी हुई है वहाँ पे। तो इसी चीज़ पर ट्रिश स्ट्रेटस ने रिएक्ट किया और वो लिखते हैं at least Roman Reigns acknowledges me, यानी कि रोमन रेंस तो मुझे एक्नॉलेज कर रहा है। चलो भाई ये चीज़ भी सामने आ गई रोमन रेंस के, और फैंस कह रहे ओहो पकड़ लिया रोमन रेंस को हमने। Okay hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के एक और नए एपिसोड में। बड़ी सारी इंटरेस्टिंग बातें आज भी आपको बताने के लिए। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले गाइस हम लोग बिगी से, और बिगी ने रिसेंटली बैटल ग्राउंड पॉड में बात करते हुए अपनी इंजरी को, अपने रिटर्न के बारे में डिस्कस किया, और वो ये कहते हैं कि अब तो ऑलमोस्ट भाई एक साल से मतलब मामला हो चुका है जो रेसलमेनिया में भी मैंने मिस की। और उसके बाद फिर ये भी कहते हैं कि वो काफ़ी अच्छा फील कर रहे हैं, कोई फंक्शन इश्यूज नहीं उनके साथ, कोई उनको पेन नहीं है, जिम में भी वो जाते ही रह रहे हैं जब से उनकी गर्दन टूटी थी उसके बाद से भी उन्होंने जो रेगुलर जिम है उसको जाना शुरू कर दिया था। फिर वो यहाँ पे ये भी कहते हैं कि अब अगला जो स्टेप है वो डॉक्टर से जाके बात करने का और फिगर आउट करने का कि नेक्स्ट स्टेप्स क्या होंगे। मतलब बिगी की बातों से तो ऐसा लग रहा है कि शायद वो क्लोज हैं अपने डब्ल्यू डब्ल्यू के रिटर्न के। होपफुली वाली चीज़ हमको जल्दी से दिख जाए टेलीविजन में। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू एंड फॉक्स ने एक ट्वीट करके पूछा कि कौन डिजर्व करता है Mount Rushmore W W women superstars का। तो इसके ऊपर डॉम डॉम डोमिनिक ने रिप्लाई किया और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो उन्होंने नंबर वन पर लिखा है RheaRipley को, नंबर टू पर भी RheaRipley को, नंबर थ्री पर भी RheaRipley को, नंबर फोर पर भी RheaRipley को, और ऑनरेबल मेंशन में उन्होंने टोरी विल्सन को फीचर किया हुआ है। अब अगर आपको नहीं पता माउंट रशमोर क्या होते हैं तो सिंपल सी चीज़ है, किसी भी कैटेगरी किसी भी फील्ड में जो टॉप फोर के बंदे होते हैं वो माउंट रशमोर कहे जाते हैं, और उनके अकॉर्डिंग टॉप फोर में चारों जगह पर RheaRipley का नाम है। इंटरेस्टिंग है ये चीज़ सुनना डोमिनिक मिस्ट्री की तरफ से, क्योंकि मतलब इंटरेस्टिंग ऑब्वियसली है क्योंकि जजमेंट डे का ही पार्ट है। वैसे मैं आपको बताया था कि एक इंटरव्यू के अंदर ना RheaRipley से सवाल पूछा गया कि क्या वो अपने इन्फ्लुएंस करके बड़ी मैथ्यूज को यानी कि बड़ी मर्फी को ला सकती हैं डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी में, जो कि इस समय डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए काम नहीं करते। तो उस पर RheaRipley ने कहा कि अभी तो डोमिनिक के साथ, डॉम डॉम के साथ सब कुछ अच्छे चल रहा है, मे बी फ्यूचर में जाके कभी देखते हैं हम, तो वो एक अलग पॉइंट हो सकता है। तो इस समय जो केमिस्ट्री है ना इन दोनों की, डोमिनिक और RheaRipley को, बिल्कुल अलग है। ना रोमांटिक एंगल दिखाते हैं ना वैसे, मतलब बोलते हैं ऑब्वियसली कि गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है, माइकल कोल बोलते हैं, वो बड़ा अजीब लगता है सुनने में, लेकिन बड़ा यूनिक और अजीब सा आइडिया है इन दोनों को साथ में दिखाने का, और वैसे भी ना दिखाने का जैसे कि हम यूजुअली रोमांटिक स्टोरी लाइंस के अंदर देखते हैं। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं, और स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन भाई अब बताया खुल के, मतलब जब तक रेसलमेनिया थी कुछ बात नहीं की उन्होंने अपने रिटर्न के बारे में, अपने मैच के बारे में। वो ये कहते हैं कि लास्ट ईयर रेसलमेनिया 38 से तुम इसे कंपेयर मत करो, क्योंकि तब वो प्लान ही नहीं था कि इसको एक रेसलिंग टाइप मैच रखना है, वो था ही कुछ ऐसा सेगमेंट टाइप ज्यादा था।
लेकिन अब स्टोन कोल्ड ये कहते हैं कि अगर रेसलमेनिया 39 में कम्पीट करने के लिए उतर रहा हूं तो फिर मैं चाहता था कि मैं अपनी बिल्कुल बेस्ट शेप में हूं, जितना मैं बढ़िया हो सकता हूं, क्योंकि मुझे एक प्रॉपर रेसलिंग मैच करना था। इवन रेसलमेनिया 38 के टाइम पर भी बहुत बार आइडियाज के साथ आया और रिजेक्ट हुआ जब तक कि सही आइडिया नहीं मिल गया, और उसके बाद सही आइडिया केविन ओवेंस के साथ वही था जो हमने रेसलमेनिया में देखा। तो स्टोन कोल्ड ने ये कहा कि इस बार क्योंकि वो खुद भी अपने आप को वैसे शेप में नहीं ला पाए जैसा वो चाहते थे, इवन अपने ऊपर उन्होंने काफी काम भी किया और इस वजह से रेसलमेनिया 39 में वो अपीयर नहीं हुए और ना उनका कोई रेसलिंग मैच हुआ। तो ये इंटरेस्टिंग है भाई, क्योंकि स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन का अब ऐसा नहीं है कि भाई कोई मतलब प्राइम तो छोड़ो, मतलब वो अगर रिंग में आके अच्छा मैच भी रेसल कर लें तो वो भी बड़ी बात होगी, लेकिन इस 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 पॉइंट पर भी अगर बंदा ये सोच रहा है कि नहीं उसको बिल्कुल बेस्ट दिखना है, वो सबसे अच्छा दिखना चाहता है, वो एक अच्छा मैच डिलीवर कर सके, तो यहाँ से जो डेडिकेशन है वो पता चलती है। अगर रेसलमेनिया 40 में जाके स्टोन कोल्ड फिट होगा तो फिर शायद वहां पर एक रेसलिंग मैच जरूर कर सकते हैं। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ, और गोल्डबर्ग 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 के बारे में इतनी सारी बातें शुरू हो चुकी हैं। पिछली वाली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया था कि कैसे गोल्डबर्ग ने यह कहा था कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने मेरे से अग्री किया था, विंस मैकमैहन ने हैंडशेक हुआ था हमारे बीच में कि मुझे एक प्रॉपर रिटायरमेंट मैच मिलेगा, लेकिन अब डब्ल्यू डब्ल्यू उन्होंने वो, उनको वो चीज़ दी नहीं और ना डब्ल्यू डब्ल्यू इस समय इंटरेस्टेड नजर आ रही है। तो गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि गोल्डबर्ग ने खुद इंटरव्यू में इस बात को रिवील किया कि वो एक पूरा अपना रिटायरमेंट टूर कर सकते हैं चार कंट्रीज का, जहां पे वो अलग अलग कंट्री में जाके मैच करेंगे। इवन गाइस रेसलमेनिया वीकेंड के टाइम पर उन्होंने एक इंटरनेशनल प्रमोटर से जाकर बात भी करी है इसके बारे में। और गाइस इतना ही नहीं, डब्ल्यू डब्ल्यू ये भी जानती है कि अगर हम गोल्डबर्ग को साइन नहीं करते फिर उनका रिटायरमेंट वाला टूर नहीं करते तो फिर वो ए डब्ल्यू कंपनी में भी जा सकते हैं। हालांकि मैं सही बताऊं, डब्ल्यू डब्ल्यू की बातों से या जिस तरीके की बातें चल रही है, मुझे ऐसा लग नहीं रहा कि डब्ल्यू डब्ल्यू को कोई फर्क भी पड़ रहा है कि गोल्डबर्ग क्या कर रहे हैं, वो रिटायरमेंट कहां पे करेंगे। इसराइल उनकी एक कंट्री जरूर है, वहां पर तो जरूर एक मैच करने वाले हैं। और गाइस जब डिटेल में मैंने और सारी चीजें निकाली तो ये भी पता चला कि पॉल हेमन ने एक आइडिया पिच भी कर दिया था विंस मैकमैहन के सामने गोल्डबर्ग के रिटायरमेंट का, लेकिन उसके बाद वो स्कैंडल वाली चीज हुई, उसके बाद वो इतनी खतरनाक हो गई कि वो जो प्लान है वही चौपट हो गया और उसके बाद से हमने कोई चीज देखी नहीं। तो मतलब एक पॉइंट पर आइडिया तो था और शायद हो सकता है अगर विंस मैकमैहन होते तो फिर ये चीज गोल्डबर्ग को मिल जाती, क्योंकि विंस मैकमैहन के टाइम में हमने गोल्डबर्ग को मोटे पैसे कमाते हुए देखा है सऊदी अरेबिया जहाँ जाके उन्होंने अपना जो जेबें काफी भारी की हुई है। बट इस बार ये चीज़ हुई नहीं है। आ, हो सकता है अभी भी हो जाए, लेकिन अब चांसेस के काफ़ी कम लग रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि किसी दूसरे प्रमोशन में या फिर किसी दूसरे प्रमोटर से जाके इस चीज़ को करवा पाएंगे गोल्डबर्ग और अपना रिटायरमेंट जो भी है, रिटायरमेंट ओवर है उसको करेंगे और अपना जो रिटायरमेंट है उसको ले लेंगे प्रो रेसलिंग वर्ल्ड से। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और डब्ल्यू डब्ल्यू की जो एनएक्सटी यूके चैंपियनशिप है उसको नया नाम मिल चुका है और इसका नया नाम है एनएक्सटी हेरिटेज कप चैंपियनशिप। इसको डब्ल्यू डब्ल्यू ने चेंज कर दिया क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू जो एनएक्सटी यूके है ना उसको सिर्फ यूके तक सीमित रखना चाह रही है। उनका उससे मतलब है कि वो ज्यादा और जो कंट्रीज है वहां के एनएक्सटी को भी वो बताए कि हाँ, मतलब ऐसा ना हो कि वो एनएक्सटी सिर्फ यूके के लिए है। वैसे guys Rohit Pant gaming channel पे ना मैंने अभी भी एनएक्सटी इसी चैंपियनशिप को जीता है और चुराया है। पूरी स्टोरी लाइन ही है वो, जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर आप स्टोरी लाइन देखते हो ना कि हाँ सुपरस्टार ऐसा है या उसका करियर बढ़ा, तो डब्ल्यू डब्ल्यू टू के ट्वेंटी थ्री का पूरा माई राइस मोड है, चौदह एपिसोड उसके अब तक आ चुके हैं। और रिसेंट एपिसोड में कल ही मैंने इसको रिकॉर्ड किया था जहाँ पे चैंपियनशिप मैंने जीती और चुरा ली डब्ल्यू डब्ल्यू के पास है, तो उसको जाके आप लोग देख सकते हो। अभी लेटेस्ट एपिसोड जाके देखोगे तो शायद ना समझ नहीं आएगा, लेकिन शुरू से अगर देखोगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा। लेकिन अगर शुरू से अभी देखोगे तो भाई आप बोलोगे हमने एक अलग स्टोरी लाइन बिल्कुल देख लिया, तो उस, उस वो सीरीज जो है कंटिन्यू चैनल पर जाके भी आप लोग देख सकते हो। और अब इससे और उसमें तो ऑलरेडी उसको हेरिटेज कप चैंपियनशिप बुला रहे हैं, तो अब जो नाम है वो भी चेंज हो गया यहाँ पे। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और यहाँ पे बात होती है उस चीज़ के बारे में जो कि शायद आपको सुनने में थोड़ी सी अलग लग सकती है, क्योंकि RheaRipley Bloodline को ज्वाइन करेंगी ऐसा उन्होंने अपने खुद इंटरव्यू में कहा। वो ये कहती हैं कि देखो जजमेंट डे इस समय बेस्ट चीज़ है, मतलब उन्हें ब्लड लाइन से भी ऊपर रखा जजमेंट डे को, जो कि ऑब्वियसली RheaRipley कह रही है तो वो खुद कहेंगी। फिर वो ये भी कहते हैं कि अगर ये चीज़ ना होती, हम साथ में ना होते तो फिर शायद मैं ब्लड लाइन को ज्वाइन कर लेती, हो सकता है मेरे लिए वर्क करता है फिर नहीं, लेकिन हाँ ब्लड लाइन को ज्वाइन करना एक अच्छा आइडिया हो सकता था, RheaRipley का कुछ ऐसा कहना है। तो इसका मतलब कि RheaRipley काफ़ी अप्रिशिएट करती हैं। अभी तो उनका सोलो सिकोआ के साथ भी पता नहीं क्या एंगल चल रहा है। एक बहुत ही चुटकुला, चुटकुली चटकारी सी स्टोरी लाइन बताऊं आपको इसके बारे में, वो ये है कि स्पेकुलेशन फैंस की ये है कि कैसा हो अगर Dominik और सोलो सिकोआ आपस में लड़ें RheaRipley को पाने के लिए, ये एंगल के साथ डब्ल्यू डब्ल्यू लेके जाए। वैसे सुनने में तो काफी वाहियात लग रही है और शायद सच में एक है भी कि सोलो सिकोआ जैसा सुपरस्टार जो कि इतना प्रोटेक्टेड है वो एक ऐसी स्टोरी लाइन में, रोमांटिक एंगल वाली स्टोरी लाइन में क्यों आएगा। लेकिन कई बार ऐसे भी होता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू जैसे साइलेंट वाले बंदे होते हैं उनको ऐसी स्टोरी लाइन दे देती है, क्योंकि फिर उससे वो जो सुपरस्टार है उसकी हमको एक डिफरेंट साइड देखने को मिलती है। पर्सनली मुझे तो लगता है कि ये कैरेक्टर डिस्ट्रॉय करना हो जाएगा सोलो सिकोआ का, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ भी कर सकती है। आ, लेकिन ट्रिपल एच है वो ऐसा कुछ नहीं कर सकता मुझे लगता है। बाकी क्या आप ऐसी स्टोरी लाइन देखने में इंटरेस्टेड हो गए मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ और ये जुड़ी है डब्ल्यू डब्ल्यू के बैकलैश प्रीमियम लाइव इवेंट से। दबा के टिकट्स बिकी हैं और पूरा सोल्ड आउट ऑलरेडी हो चुका है। सत्रह हज़ार तीन तीन सौ नब्बे के आसपास जो टिकट कैपेसिटी है वो डब्ल्यू डब्ल्यू ने निकाली थी और जो सारे टिकट्स हैं वो बिक भी चुकी हैं। और डब्ल्यू डब्ल्यू जैसा करती भी है कि भाई अगर वो किसी दूसरी जगह पर जा रहे हैं तो फिर वो पूरा ऑल आउट जाने की कोशिश करती है, सब कुछ बढ़िया बढ़िया होना चाहिए ताकि हमारा जो इंप्रेशन है वो उस जगह पर भी अच्छा पड़े, तो उस जगह पर भी अच्छा पड़े। तो फिर ऐसा कुछ है। अभी फिलहाल डब्ल्यू डब्ल्यू ने इसके लिए दो ही मैचेस ऑफिशियल किए हैं। पहला है Brock Lesnar versus Cody Rhodes और दूसरा है सिक्स मैन टैग टीम है जहां पर ब्लड लाइन उतरेगी against Sami Zayn, Kevin Owens and Matt Riddle. हम चलते हैं गाइस हमारी आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ और मैं इससे पहले कि शुरुआत करूं इस चीज़ की बोलने की, मैं चाहूंगा कि मेरे मुंह में घी शक्कर, क्योंकि एक बड़ा interesting story line idea pitch हुआ है जो कि लीड करेगा रैंडी ऑर्टन के रिटर्न के लिए और face to face against Roman Reigns for the undisputed titles. क्या सीन है अभी आपको पता है कि जैसे ही मैट रिडल वापस आए हैं वो एकदम से इन्वॉल्व हो गए ब्लड लाइन वाली स्टोरी लाइन में, और ये डब्ल्यू डब्ल्यू ने पर्पसली किया है, ऐसा नहीं है कि कुछ भी सोचा और दिमाग घुमा फिरा के चलो उन्होंने कहा कि इसमें इस वाली स्टोरी लाइन में उनको इंसर्ट कर देते हैं। और इवन बैकलैश के लिए भी डब्ल्यू डब्ल्यू ने मैच बुक कर दिया ब्लड लाइन के सामने, तो ऐसा तो है नहीं कि कोई रैंडम थॉट था। और आपको पता भी है डब्ल्यू डब्ल्यू जो ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन लिखती है वो लॉन्ग टर्म सोच के लिखती है, ऐसा नहीं कि अभी जो लिखा एक हफ्ते बाद जो किया होगा वो बिल्कुल से चेंज होगा, हमको वो चीज़ रिफ्लेक्ट होती हुई दिखाई देती है अभी वाली चीज आज से दो तीन महीने के बाद। तो क्योंकि मैट रिडल ऑलरेडी मिक्स में आ चुके हैं तो मैट रिडल वो सुपरस्टार होंगे जो कि रैंडी ऑर्टन का रिटर्न करवाएंगे और सीधा इसी अगेंस्ट ब्लड लाइन वाले स्टोरी लाइन के अंदर। और डब्ल्यू डब्ल्यू आने वाले किसी एक मेगा शो के लिए, किसी एक बड़े प्रीमियम लाइव इवेंट के लिए, फिर चाहे वो डब्ल्यू डब्ल्यू का आउटसाइड यूएस हो या फिर यूएस के अंदर ही हो, जैसे समर स्लैम सर्वाइवर सीरीज या फिर क्या पता सऊदी अरेबिया का कोई शो, वहां पर जहां पर डब्ल्यू डब्ल्यू को लगता है एक बड़ा मैच डिलीवर करना है, रैंडी ऑर्टन और रोमन रेंस का मैच हो सकता है फॉर दी अनडिस्प्यूटेड टाइटल्स। मुझे सही में नहीं लगता इससे कोई बेटर वे हो सकता है रैंडी ऑर्टन को दोबारा से कंपनी में लेके आने का, क्योंकि एक तो उनका इतना लंबा ब्रेक हो चुका है, सारे फैंस एक्साइटेड है रैंडी ऑर्टन को दोबारा से देखने के लिए, और रैंडी ऑर्टन का स्टेटस भी भाई बहुत अच्छे लेवल पर दिखाना होगा जो वापस आएंगे, क्योंकि जब फैंस इतना वेट करें तो फुस रिटर्न हो गया तो मजा नहीं आएगा। तो एक परफेक्ट वे हो सकता है रैंडी ऑर्टन को लेके आने का, जहां पर रैंडी ऑर्टन एक तरीके से आ, काम करेंगे इस फ्यूड को इग्नाइट करने का, और उसके बाद जो असली चिंगारी है, जो असली ज्वाला है, जो असली जंग है, वो होगी रैंडी ऑर्टन और रोमन रेंस के बीच में। और अभी तक हम लोगों ने ये भी देखा है कि ये वाली जो स्टोरी लाइन है उसके अंदर रैंडी ऑर्टन ने फेस नहीं किया है रोमन रेंस को, तो ये भी एक अच्छा आइडिया हो सकता है। डब्ल्यू डब्ल्यू को फ्रेश अपोनेंट की भी जरूरत होती है लगातार रोमन रेंस के साथ में। एंड इवन यहाँ पर तो ये भी कहा जा सकता है कि क्या पता रैंडी ऑर्टन डीथ्रोन कर दें रोमन रेंस को अनडिस्प्यूटेड टाइटल्स के लिए। लेट्स सी क्या डब्ल्यू डब्ल्यू इस वाले आइडिया के साथ जाएगी या फिर नहीं, लेकिन फिलहाल रैंडी ऑर्टन के बारे में ये भी देखा जाए तो पता नहीं है वो कब आएंगे। हो सकता है भाई इतना ज्यादा इस चीज को सीक्रेट रखा जा रहा है, मेल्टजर कह रहे हैं कि भाई उनका तो इस साल के एंड तक आने का भी चांस अगर हो जाए तो वो भी अच्छी बात है। तो देखते हैं आगे चीजें कैसे अनफोल्ड करती हैं। But Roman Reigns versus Randy Orton 2023 में टाइटल्स के लिए डेफिनेटली एक बहुत बढ़िया आइडिया हो सकता है किसी भी शो को आराम से सोल्ड आउट करवाने के लिए। माई राइस की वीडियो गाइस आप लोग अभी जाके देख सकते हो, इसमें आपको स्क्रीन पर प्लेलिस्ट दिख रही होगी। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो उसे like share subscribe notification bell को ऑन कर दो and see you guys in my next video.